मुश्कार आप सभी का स्वागत है दब बिहार टॉप पे और मैं हूँ आपके साथ रतनेश पांडे देखिए बिहार में सेसन लेट की जो समस्या है वो काफी जटिल बन गई है छात्र काफी ज़ादा परेशान है मगद इंवर्सिटी हो छपराविस्व विदाले हो या फिर कई इंवर्सिटी हैं जिनके सेसन लेट की गड़वड़ी के वज़े से छात्र काफी ज़ादा परेशान रहते हैं कई बार वो अपना समस्या लेकर के बिहार के सिख्षा मंत्री से कई लोगों से मिल चुके है मुख्य मंत्री को पत्र भी लिखा जा चुका है राजिपाल आते ही उन्होंने पदभार समालते ही बड़ी कारवाई करनी शुरू कर दी है अब देखे छपरा उन्वर्सिटी बिहार में सबसे गड़बर उन्वर्सिटी मानी जाती है इसको लेकर के कितना विवाद हुआ है कई आंदोलन भी हो चुके हैं कई तरह के की बाते छात लगतार कहते रहते हैं छपरा उन्वर्सिटी के को लेकर के और अब देखे छपरा उन्वर्सिटी पर बड़ी कारवाई करते हुए वहां के कुल सचीव को पदमुक्त कर दिया गया है जहां राजिपाल विश्वनात अरलेकर ने कुल सचीव को पत्रि लिखा और कुल सचीव को वहां से पदमुक्त कर दिया क्या है विस्तार से जान देते हैं ब्यार के नहीं राजिपाल साव कुलाधि पती ने बड़ी कारवाई करते हुए जैप्रकाश विश्वधाल छपरा के कुलपती को पत्र लिख करे वहां के कुल्सचिव डॉक्टर रवी प्रकाश बग्लू को पदमुक्त कर दिया है। राजिपाल के प्रदान सची रॉबर्क एल चौंगू ने 17 मार्च जैप्रकाश विश्वधाल छपरा के कुल्पती को पत्र लिखा। पत्र में कहा गया कि नए कुल्सचिव की नियुक्ती होने तक अपने अस्तर से वेकल्पी विवस्ता सुनिशित करे। जानकारी है कि इन पर भरष्टा चार कारोप है। साथ विश्वधाले के कुल्सचिव के कारे के रूप के लिए बेकल्पी बना दवस्ता करने का निर्देश दिया है। एक और पत्र में राजिपाल के संयुक्तर सचिव प्रडीर प्रवीर कुमार गुपता ने राजिके साथ विश्वधाल पत्र में कहा गया है। पत्र में कहा गया है कि इन विश्वधाले के कुल्सचिव के सभी कारे अगले आदेश तक रोक लगा दी गई थी। उपता आदेश पर आगे का निर्देश प्रात्त होने तक अपने अस्तर से वेकल्पी बहस्ता करना सुनिश्चित करें ताकि एसोसियेट प्रोफेशन से कम ना हो जिनके विरुद्ध को विवागिये कारवाई संचालित या गंभीर आरोप ना लगे हो। बगादे कि 11 मार्च को राजबहुन ने 7 कुल्सचिव के कारे प्रोक लगा थी तब राजिंद्र विश्वनात अलेकर ने बिहार में ने राज ज़ता का नगदेस करने के कुल्सचिव कुल्पतियों को दिया गया है। तो देखे एक बड़ी कारवाई हो रही है विश्वविदाले के कुल्सचिवों को पहले पदमुप किया जा रहा है और अब निगाही जो वहांके सेशन लेट की समस्या है उसको दूर करनी है। उस क्या को जल्द ही मिट आया जाएगा तो फिलाल के लिए इतना ही जो भी खबर होगी वो हम आपको लगतार देते रहेंगे इस खबर में इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद